Hello friends, welcome back in my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही एक इम्पोर्टेंट बात बताने जा रही हूँ, जो कि कभी ना कभी आपसे भी हो गई होगी गलती से। और वो क्या है, मान लीजिए आप कहीं पे प्रिंट कर रहे हैं और प्रिंट आपने कर दिया है और उसमें आपसे पता गलती से कोई ऐसा ऑप्शन पे क्लिक हो गया है कि आपके पेज बार बार वहाँ पर निकलते ही जा रहे हैं और उसमें आपके बहुत सारे पेज हैं वेस्ट हो रहे हैं और साथ ही साथ आपकी इंक भी वेस्ट हो रही है। तो आपको समझ नहीं आ रहा कि अब मैं कैसे इसे करूँ, कैसे इस प्रिंट को कैंसिल करूं। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। इस ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको जो विंडो का बटन होता है उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको यहाँ पर कंट्रोल पैनल का एक ऑप्शन होता है, वो सर्च करना है। अगर आपके कंप्यूटर में ऐसे ही दिख रहा है तो अच्छी बात है, नहीं तो यहाँ पर जाकर आप सर्च कर लीजिए। यहाँ पर लिख कर कर सकते हैं कंट्रोल। ये देखिए, जैसे ही मैंने कंट्रोल लिखा तो ये मेरा ऑप्शन आ गया कंट्रोल पैनल का। इस पर आप क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपका ये जो पेज है खुलेगा। उसके बाद आपको हार्डवेयर एंड साउंड पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको ये पेज खुलेगा। आपको करना है डिवाइस एंड printer पर क्लिक और यहाँ पर आपकी ये पेज खुलेगा। और इसमें आपका अगर आपने अपना जो printer है वो कनेक्ट कर रखा है तो इस पर आपको एक साइन दिखाई देगा, नहीं तो ये आपका इस तरह से ही आएंगे। तो जहाँ पर आपका जो printer है उसका नाम आ रहा है उस पर राइट क्लिक करें। राइट क्लिक करने के बाद आपको वहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन दिखेगा सी वर्ड्स printing. ये हो सकता है सेकंड ऑप्शन भी हो, तो याद रखना ये दिखेगा सी वर्ड्स printing, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो आपने कमांड दे रखी है वो आ जाएगा। तो आपको ये कैंसिल करना है क्योंकि आपको जब आपने ये प्रिंट किया है तो ये बार बार पेज निकल कर आ रहा है। तो आपको यहाँ पर प्रिंट पर क्लिक करना है। प्रिंट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि यूज़ printer ऑफ ऑफलाइन। तो आपको यहाँ ये तो कुछ नहीं करना, आपको यहाँ सिंपली कैंसिल ऑल डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर कैंसिल कर दीजिए और उसके बाद ये खुलेगा are you sure you want to cancel all document for Epson, जो भी आपका उसका नाम आ जाएगा printer का, तो आपको येस कर देना है। और उसके बाद आपका जो आपने प्रिंट के लिए पेज यहाँ पर सिलेक्ट किया था वो हट जाएगा। अब आप अपने printer से कनेक्ट करिए तो आपका ये पेज अब बार बार निकल कर नहीं आएगा। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट मतलब बात थी जो मैंने आपको बताई है, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है। तो मैं चाहती हूँ कि किसी के साथ ना हो, मेरे बहुत सारे पेज और इंक वेस्ट हो गई है, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। होप करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और मेरी वीडियो को लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.